नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज हम जिस भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं वो है दोस्तों पुलिस की भर्ती। तो आप सभी को बहुत ही ज़्यादा इंतजार था, आप सभी के काफ़ी सारे कमेंट्स भी आते हैं मेरे चैनल पर कि सर पुलिस में भर्ती कब निकलेगी, पुलिस में भर्ती कब निकलेगी। तो दोस्तों फाइनली ये जो भर्ती है वो पुलिस में भर्ती निकल चुकी है। तो किस स्टेट की भर्ती है ये और कौन-कौन इसमें आवेदन कर पाएंगे, और आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर सबसे पहली लाइन में पुलिस में निकली बम्पर भर्ती, 25 सितंबर से आवेदन शुरू। तो दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाकर मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि ये जो भर्ती है वो कब निकली हुई है और इसके आवेदन जो है 25 सितंबर से स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी ऑनलाइन वेबसाइट पर इस समय भी अगर आप जाएंगे तो मैं आपके लिए दिखा दूंगा कि इसको ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, ठीक है। तो बहुत बड़ी भर्ती निकली हुई है दोस्तों 2020 में। अगर आप भी पुलिस में भर्ती होकर अपनी सेवा देना चाहते हैं तो आपके लिए है ये सुनहरा मौका। यहाँ पर दोस्तों कांस्टेबल प्लस एसआई दोनों के ही पदों पर भर्ती निकली हुई है और 2020 में पुलिस की ये बहुत बड़ी भर्ती निकली हुई है। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए चलते हैं पुलिस की इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे और आपको बताएंगे हम इस भर्ती के बारे में सभी चीज़ें डिटेल में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों देख सकते हैं हम आ गए हैं इस समय इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर और जहां पर मैं दोस्तों आपके लिए बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं। आप देख सकते हैं दोस्तों 25 सितंबर 2020 के लिए ये अपलोड किया गया है यहाँ पे नोटिस, और आप देखेंगे application are invited from eligible candidates for filling up the following vacant post under directorate of economics and statistics Assam. तो ये जो भर्ती है दोस्तों वो आसाम में निकली हुई है और इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट पे मैं आपके लिए दिखा रहा हूँ, आप यहाँ पर भी देख सकते हैं online application is live now. तो इसका मतलब ये है कि इसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशंस हैं वो अभी भी ओपन है। 25 सितंबर से लेके अक्टूबर तक इसमें डेट दी गई है आपके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप करने के लिए। तो इस भर्ती के बारे में हम आपके लिए पूरी जानकारी देंगे, लेकिन वीडियो में बने रहना हमारे साथ में एंड तक। तो ये है जो दोस्तों नोटिस, ऑफिशियल नोटिस, इसको मैं आपको डाउनलोड कर लेता हूँ और डाउनलोड करके आपके लिए बिल्कुल साफ-साफ दिखा देता हूँ। ये देखिए एडवर्टाइजमेंट आपके सामने ही डाउनलोड कर रहा हूँ। आप सभी को पता है दोस्तों कि हमारे चैनल पर हम कभी भी फेक वीडियो नहीं डालते हैं, केवल ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाकर Official Notification से ही आपके लिए हम जानकारी देते हैं। आप एक चीज़ और देख सकते हैं, लेकिन उससे पहले मैं इसको जूम कर लूँ जिससे आपको अच्छी तरह से ये समझ में आए। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों 24 सितंबर 2020 के लिए ये लेटर साइन हुआ है और 25 सितंबर 2020 के लिए ये लेटर जो है दोस्तों वो आसाम पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों कि application applicants are applications are invited from eligible candidates for fill up filling up the vacant post, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो आपको अगर इस भर्ती में अप्लाई करना है दोस्तों तो यहाँ पर आप इस वेबसाइट पर जाकर आप डायरेक्ट ऑनलाइन जो है वो अपनी एप्लीकेशंस के लिए फिलअप कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर है दोस्तों, online applications is live now, click here to apply. बस यहाँ पर आपको क्लिक करना है, आपके सामने पूरा जो है वो फॉर्म वगैरह खुल जाएगा। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों 25 सितंबर से लेके और 15 अक्टूबर तक का टाइम आपको दिया गया है इस भर्ती में आपके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप करने के लिए। 25 सितंबर से 15 अक्टूबर तक आप अपने जो है वो ऑनलाइन एप्लीकेशंस के लिए फिलअप कर पाएंगे। ठीक है, नीचे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर अभी हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी पोस्ट के लिए यहाँ पर भर्ती निकली हुई है। तो यहाँ पर दोस्तों 5 पोस्ट के लिए भर्ती निकली हुई है। इनका नंबर ऑफ वैकेंसीज और पे के लिए यहाँ पर सब कुछ दिया गया है। तो सबसे पहली भर्ती है सब इंस्पेक्टर ऑफ स्टैटिस्टिक्स। ठीक है, तो सब इंस्पेक्टर के यहाँ पर 35 वैकेंसीज हैं। उसके बाद में है जूनियर आर्टिस्ट कम ड्राफ्टमैन। ठीक है, तो जूनियर आर्टिस्ट कम ड्राफ्टमैन के यहाँ पर दोस्तों एक भर्ती एक वैकेंसी है। और जूनियर असिस्टेंट हेडक्वार्टर्स में यहाँ पर आपके लिए दोस्तों बारह भर्ती बारह वैकेंसीज हैं। उसके बाद में primary investigator oblique computer operator 30 vacancy हैं और फील्ड असिस्टेंट की यहाँ पर दोस्तों 35 वैकेंसीज दी गई हैं। अभी मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ये जो पूरी की पूरी जो भर्ती हैं दोस्तों वो मिनिस्ट्रियल स्टाफ की हैं, आपकी ऑफिशियल जॉब है ये। ठीक है, तो मिनिस्ट्रियल स्टाफ में ये भर्ती निकली हुई है। यहाँ पर इनका पे स्केल दिया गया है। इसका जो ये नोटिफिकेशन है इसको मैं अपने Telegram Channel पर अपलोड कर दूंगा। आप वहां से जाकर इस भर्ती में कैसे शामिल होना है और जो भी डिटेल लेना चाहते हैं वो आप ले सकते हैं। ठीक है, अभी हम चलते हैं दोस्तों नीचे की तरफ और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं जो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर दिया गया है category wise distribution of vacancies as per post based. ठीक है, तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन दिया गया है। टोटल वैकेंसीज 200 है यहाँ पर 133, 35 वैकेंसीज सब इंस्पेक्टर के लिए हैं। यहाँ पर जनरल, ओबीसी और जो भी कास्ट वाइज यहाँ पर वैकेंसीज दी गई हैं, पूरी डिटेल आप इसको ये जो नोटिस है इसको डाउनलोड करके और आप इसके लिए आराम से पढ़ सकते हैं। तो जैसे मैं एक का बता देता हूँ आपके लिए, जैसे सब इंस्पेक्टर ऑफ स्टैटिस्टिक्स की यहाँ पर 35 वैकेंसीज हैं। जनरल के लिए मेल को 10, फीमेल को 5, ओबीसी के लिए मेल को 7, फीमेल के लिए 3, एससी में मेल को 2, फीमेल को कुछ नहीं है, और एसटी में मेल 2, फीमेल 1, एसटी एच में है दोस्तों मेल को 1, फीमेल को 0 और ईडब्ल्यूएस में मेल को 3, फीमेल को 1। तो इस प्रकार से आपके लिए जो है वो वैकेंसीज का डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आप अगर देखेंगे तो candidate must be citizen of India, ordinary resident of Assam. तो यहाँ पर दोस्तों ध्यान देने वाली आपके लिए बात है, मैं आपको बिल्कुल सही सही बताऊंगा, यहाँ पर कुछ भी आपको गलत जानकारी नहीं देने वाला हूँ। आप साफ साफ देख सकते हैं इंडिया के सिटीजन होने चाहिए और रेसिडेंट आसाम को होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो भर्ती है वो आसाम के बंदों के लिए है। अगर आप आसाम के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपके लिए एक एलिजिबिलिटी और चाहिए, he oblique she must have registered his oblique her name in any employment exchange of Assam. तो आपके लिए इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपका नाम किसी भी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज ऑफ आसाम में रजिस्टर्ड होना अनिवार्य है, ठीक है। आपकी दोस्तों जो एज लिमिट है वो 18 साल से 40 साल के बीच में है और आपकी जो एज देखी जाएगी वो 1 जनवरी 2020 से काउंट की जाएगी, ठीक है। आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों इस हिसाब से 1 जनवरी 2002 से 1 जनवरी दो हज़ार, सॉरी, उन्नीस सौ अस्सी के बीच में होनी अनिवार्य है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर कुछ एज का रिलैक्सेशन भी दिया गया है जिसको आप पढ़ लेना। और यहाँ पर अभी हम बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, ठीक है। तो ये जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है दोस्तों, यहाँ पर सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए आपके लिए ग्रेजुएट होना ज़रूरी है। जैसे कि आप सभी को पता है कि जो सब इंस्पेक्टर की पोस्ट होती है पूरी इंडिया में कहीं पर भी उसके लिए ग्रेजुएशन ही लिया जाता है। लेकिन आपके लिए आर्ट, कॉमर्स, साइंस आप किसी भी सब्जेक्ट से हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में जूनियर आर्टिस्ट कम ड्राफ्टमैन के लिए आपको ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है, ठीक है। और उसके बाद में जूनियर आर्टिस्ट हेडक्वार्टर्स के लिए आपको ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, आर्ट, साइंस, कॉमर्स किसी भी सब्जेक्ट से। उसके बाद में primary investigator oblique computer operator के लिए आपको टेन प्लस टू पास होना ज़रूरी है और आपके पास में प्लस कंप्यूटर का सिक्स मंथ का डिप्लोमा भी होना ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद में आता है दोस्तों फील्ड असिस्टेंट। तो फील्ड असिस्टेंट के लिए आपको जो है वो एच एस एल सी और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन आपको पास होना ज़रूरी है। एच एस एल सी होता है दोस्तों इनका टेंथ क्लास, अगर आप टेंथ क्लास पास हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में हाउ टू अप्लाई आपके लिए इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे जाकर आपको मैं आपको दिखा चुका हूँ। यहाँ पर जाके आपको इस लिंक पे क्लिक करना है और इस लिंक पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने जो है वो पूरी एप्लीकेशन खुल के सामने आ जाएगी, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था दोस्तों। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वगैरह पूरा का पूरा जानकारी दी गई है। इसका जो लिंक है, ये जो नोटिस है वो मैं अपने Telegram Channel पर अपलोड कर दूंगा, वहाँ से जाकर आप इसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।